नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ARNAV TECH में।
हम्म।
उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे।
अच्छा।
मैं आज आपके लिए एक नए वीडियो नए टॉपिक पे लेकर आया हुआ हूँ।
हम्म। खराब
आप देख सकते हैं ये HP का PC है, मिनी PC जिसको बोलते हैं।
ज्यादा यार तब।
इसमें समस्या ये आ रही है कि ये एडाप्टर से लगाने के बाद ये चालू नहीं हो रहा है।
हम्म। ज्यादा जितना वही बात जितना बड़ी उतना बेकार ही हुई।
पावर का बटन अगर आप एक बार दबाएं तो इसका जो फ़ैन है मूवमेंट करके बंद हो जा रहा है, ये चालू नहीं हो रहा है।
जितना बात बढ़े उतना बेकार ही हुई सब।
चलिए देखते हैं इसमें क्या समस्या है।
ना ये बात है।
ये हमने बोर्ड खोल के रख लिया है।
हम्म।
दोस्तों, अगर आप रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं, अगर आपका इंटरेस्टिंग है रिपेयरिंग में, तो ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं है।
तब क्या मुझे बनारस छोड़ने छोड़ दे।
आप भी रिपेयरिंग सीख सकते हैं, आप भी laptop डेस्कटॉप रिपेयर कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप बने रहिए हमारे इस वीडियो में। चलिए आगे देखते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको करके दिखाऊंगा कि ये बोर्ड किस तरह मैंने आप सही किया।
हम्म। हम्म।
अब बस बने रहिए हमारे इस वीडियो में।
तब क्या जाएगा छोड़ा।
ये हमने डीसी पावर सप्लाई से पावर दिया, इसके जैक में मैंने प्लगिंग कर दिया।
और नहीं तो बिना पंचायत के लिए कोई बात हो। सब ठीक है, अभी चला सब वही में।
आप देख सकते हैं ये रेड लाइट इंडिकेट कर रहा है।
बहुत दिन हो गए। अज्जू का सुनना कि नहीं?
इसका पावर स्विच हमने प्रेस किया, ये लाइट जला, उसके बाद ये फिर से बंद हो गया।
अज्जू का। हाँ, लड़की वाला। अच्छा।
अब डीसी में ये लोड ले रहा है।
अच्छा। अज्जू वही डालन।
अब इसका डीसी फैन लगाते हैं, सीपीयू फैन।
नहीं, वही टन गए अभी। ना, हम कहाँ, हम तो यहाँ बनारस छोड़ के कहाँ जा रहे हैं।
इसको लगा के मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा।
<laughs>
जब इसका पावर बटन प्रेस करेंगे, ये कुछ सेकंड के लिए फैन मूवमेंट करेगा, फिर बंद हो जाएगा।
कौन? ऐसे में पता नहीं अभी बिटिया जब बैलल तो गए वहाँ पे। अभी बहुत दिन से देखा हमें कोई से बातचीत नहीं भइल।
ये देख सकते हैं, ये फैन चला, फिर से बंद हो गया।
करीब 2-3 महीना हो गल जब बिटिया बनल तब का बातचीत भइल।
फिर मैंने प्रेस किया पावर बटन, फिर ये चला, फिर ये बंद हो गया।
और ओकरे बाद के कहाँ है ना कोई फोन करे ना।
तो रिपेयरिंग में दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ है पेशेंस।
बस वही बातचीत होला थोड़ा बहुत, बस हो गल बस काम खत्म।
बोर्ड आप रिपेयरिंग अगर सीखना चाह रहे हैं, अगर आपकी इच्छा है तो आप सीख सकते हैं। तो ये हमारे पास बोर्ड आया हुआ है, चलिए आगे देखते हैं।
वही अब वही है कि वो भी भाई बिजी हुआ हम बिजी है, कहाँ से इंसान कहाँ से इतना ध्यान है नहीं कोई दे पाता।
रिपेयरिंग में सबसे पहले अगर आपके पास किसी तरह का कोई बोर्ड आता है तो उसमें आप सबसे पहले कम से कम 10 से 15 मिनट समय दीजिए।
ना हम ही उधर दे पाइले ना उधर का लोग इधर दे पाइए।
पहले आप हर सेक्शन को बहुत अच्छे तरीके से देखिए, कहीं पे कोई चीज़ बर्न, कोई जला हो, या कहीं कोई फंगस हो, या कोई आईसी के इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा डस्ट हो, या बोर्ड पे बहुत सारी गंदगी हो।
सब बिजी है ना काम, प्राइवेट नौकरी सब वही का, सब अपने खाए गृहस्थी में लगा था। अच्छा। <laughs>
रिपेयरिंग में ये सब बहुत मायने रखता है।
अच्छा।
बोर्ड जितना साफ़ सुथरा होगा, जितना क्लीन होगा, वो बोर्ड उतना ही बढ़िया होगा, उसमें जल्दी समस्या नहीं आएगी।
हाँ। हम्म।
बोर्ड तभी ख़राब होते हैं जब उसमें डस्ट वगैरह बहुत ज़्यादा हो, गंदगी बहुत ज़्यादा हो।
तब क्या। हम्म। आओ नहीं बता।
चलिए हम इसका सप्लाई चेक करते हैं।
हम्म।
सबसे पहले मेन चीज़ होता है पावर ऑन सप्लाई चेक करना।
जाए वाला ना, सही बात है। हम्म।
जो रन लेवल की सप्लाई है वो बोर्ड में हमारे प्रॉपर बनने चाहिए। अगर हमारा रन लेवल सप्लाई नहीं बनेगा तो कोई भी बोर्ड हो तो वो ऑन नहीं होगा।
अच्छा।
तो सबसे पहले हमारा जो है बोर्ड 3-5 सप्लाई बनना चाहिए।
हम्म। तो
हमने कॉइल पे चेक किया, वो हमारा सप्लाई ओके है, रैम सप्लाई भी बन रहा है।
हम्म। अच्छा।
तो आगे का है चेक करना पड़ेगा कि अगर हमारा रन लेवल सप्लाई बन रहा है, बोर्ड ऑन हो रहा है, फिर से बंद हो जा रहा है, तो उस कंडीशन में कौन कौन सी सप्लाई बन रही है ये चेक करना होता है।
हाँ। तब क्या? बातचीत वाला। अच्छा अच्छा।
तो हमने 3-5 सप्लाई चेक कर लिया, वो बन रहा है, रैम सप्लाई भी बन रहा है।
हम्म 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 हम्म। नहीं, ठीक है आदमी मैं तब क्या।
अब उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है कि हम कोर सप्लाई चेक करें कि कोर सप्लाई बन रहा है कि नहीं बन रहा है।
हम्म। तो मत बतिया, हाँ, तब क्या।
हम कोर सप्लाई चेक करने की कोशिश कर रहे हैं।
सही है सर। हाँ। <laughs> तब क्या। आओ नहीं तो आदमी हवा तो आदमी जीवे करे।
ये किसी तरह का कोई रीडिंग नहीं दे रहा है।
तब क्या।
हमने CPU
ठीक है।
core supply coil पे
अच्छा अच्छा।
चेक कर रहे हैं।
<laughs> हाँ हाँ। तब क्या।
कंटिन्यूटी रेंज में रख के सबसे पहले हम कॉइल के रीडिंग चेक करेंगे कि कॉइल पे हमको कितना वैल्यू मिल रहा है,
हम्म। और खेत में का बोआ था इसमें? अच्छा। इसमें चावल की गेहूं ना? गेहूं बोआ था ना? अच्छा। हम्म,
क्योंकि अगर किसी भी सेक्शन में शॉर्टिंग रहेगा तो कॉइल की रीडिंग अलग होगी।
हाँ, अभी तो कब तबीयत उबियत सही हो ना तब निकली कहीं बाहर और घुमाई।
तो अगर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी तो रीडिंग इसका
तब क्या।
आएगा।
<laughs> हम्म।
ग्राउंड में रख के सबसे पहले सारे कॉइल को चेक करते हैं।
तब क्या ना बोला। हम्म। हम्म। नहीं नहीं। हम्म। तो बढ़िया। हम्म।
हर कॉइल पे हम ग्राउंड में रख के इसको चेक करेंगे, वैल्यू सही दे रहा है, कहीं पर कोई शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है।
अब ठीक है ठीक है ठीक है अमित।
तो इससे पता चलता है कि हमारा हर सेक्शन ओके है। अब ये समस्या कहाँ से हो सकती है, चलिए आगे के वीडियो में चेक करते हैं। आप बस बने रहिए हमारे इस वीडियो में।
मैं आपको यह बोर्ड लाइव सही करके दिखाऊंगा कि इसमें क्या समस्या थी, कैसे सही हुआ है। तो अगर दोस्तों बोर्ड में डस्ट है तो उसको अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। तो मैं आइसो प्रोफाइल बोर्ड पे अच्छे से चारों तरफ गिरा के इसको अच्छे से ब्रश से साफ़ करेंगे, क्योंकि इस बोर्ड में हमने चेक किया कहीं भी किसी तरह का कोई शॉर्टिंग वगैरह नहीं था। तो उस कंडीशन में सबसे पहले हम बोर्ड को अच्छे से क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद बोर्ड को थोड़ा से हार्ड गन से हीट करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, 40 से 50 डिग्री तक, क्योंकि बोर्ड में अगर किसी तरह का डस्ट रहेगा या गंदगी रहेगी हमारे आईसी के पास बोर्ड में किसी तरह का, तो बोर्ड ऑन नहीं होगा उस कंडीशन में, या दिक्कत करेगा ऑन होने में। क्योंकि दोस्तों आईसी जो है स्विचिंग करती है, सप्लाई प्रॉपर बनना चाहिए। अगर डस्ट वगैरह रहेगा तो वो सप्लाई में दिक्कत करेगा। तो सबसे पहले हम बोर्ड को अच्छे से क्लीन कर लेंगे आइसो प्रोफाइल से। ये बहुत हल्का होता है, ये कुछ ही समय बाद ये सूख जाता है। तो बोर्ड साफ़ करने के लिए यह बहुत सही पड़ता है। हमेशा ज़रूरी नहीं होता है कि बोर्ड में किसी तरह का कोई शॉर्टिंग ही हो या कोई आईसी ख़राब हो। ज़्यादातर रिपेयरिंग के मामले में बोर्ड गंदा हो तो उस कंडीशन में ज़्यादा समस्या होती है। तो 90% प्रॉब्लम ऐसे ही सॉल्व हो जाते हैं रिपेयरिंग में, क्योंकि बोर्ड जितना साफ़ सुथरा रहेगा बोर्ड उतना अच्छा चलेगा, किसी तरह का कोई समस्या नहीं आएगी। तो अब इसको हम हार्ड गन से सारे सेक्शन को अच्छे से हीट कर देंगे ताकि अच्छे से यह सूख जाए, क्योंकि अगर इसमें नमी रहेगी तो अगर हम सप्लाई देंगे तो बोर्ड ख़राब हो सकता है। तो अच्छे से इसको हम ड्राई करेंगे, अच्छे से इसको ड्राई करेंगे, क्योंकि जितना अच्छे से क्लीन रहेगा बोर्ड सूखा होगा, तो अगर ये समस्या डस्ट से होगी तो ये बोर्ड ऑन हो जाएगा। क्योंकि इसके कोर आईसी के पास में बहुत सारा डस्ट था, मुझे डाउट है हो सकता है यहीं से ये समस्या सॉल्व हो जाए। तो इसको अच्छे से बोर्ड को हीट करते हैं, उसके बाद फिर इसको ऑन करके चेक कर लेंगे एक बार। तो दोस्तों हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप किया जाता है रिपेयरिंग में, ऐसा नहीं है कि बिना चेक किए हुए किसी भी कहीं पर भी किसी भी आईसी पे काम चालू कर दें।
तो हमारे बोर्ड में कई सारे सेक्शन होते हैं, तो स्टेप बाय स्टेप हर सेक्शन को चेक करना होता है कि run level section, RAM, core, PCH। तो हमको ये पता होना चाहिए कि हमारे किस सेक्शन में कितनी सप्लाई कहाँ पे बनती है और कब बनती है। ये जब पता रहेगा तभी हम बोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं। इस तरफ भी बोर्ड को चारों तरफ हीट करेंगे कि अच्छे से ये ड्राई हो जाए बोर्ड। हमने अच्छे बोर्ड को अच्छे से क्लीन साफ कर दिया है। तो हर आईसी को अच्छे से हम हीट करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, नॉर्मल हीटिंग। रिपेयरिंग में हमेशा पेशेंस रखना होता है कि बहुत बारीकी समस्या है तो वो जल्दी पकड़ में नहीं आती, और हमेशा बारीक ही समस्या होती है इस कंडीशन में कि जब आपका बोर्ड ऑन हो रहा हो और प्रॉपर ऑन ना हो। चलिए दोस्तों, हमने इसको अच्छे से ड्राई कर लिया है। हमने CPU fan भी लगा दिया है। इसको फिर से सप्लाई देते हैं DC supply से। ये अभी इसका वैल्यू बढ़ गया है जो लोड लेना चाहिए। अभी आप देख सकते हैं ये 70-72 से 120, 250, 300 लगभग जा रहा है। तो इससे ये पता चल रहा है कि ये हमें लग रहा है कि ये बोर्ड अब सही हो गया है। तो अब हम इसके एडाप्टर से सप्लाई देंगे, क्योंकि डीसी सप्लाई सिर्फ वैल्यू रीडिंग देखने के लिए यूज करते हैं। अब देख सकते हैं हमने इसका एडाप्टर लगाया, अब ये बोर्ड ऑन हो गया। अब ये पावर लाइट भी आपका कंटिन्यू जल रहा है। अब ये देख सकते हैं ये CPU fan proper चल रहा है, ये रिस्टार्ट हुआ।
सप्लाई चेक करेंगे, रैम सप्लाई बन रही, कोर सप्लाई, क्यों कोर सप्लाई अगर बन रही होगी आप ये देख सकते हैं 1.7 दोनों कॉल पे ये सप्लाई बन रही है। CPU okay है, अब CPU heat हो रहा है। ये हमारा डिस्प्ले आ गया है दोस्तों। मैं आपको कीबोर्ड में दिखाने की कोशिश करूंगा कि हमने इसमें कुछ किया नहीं, बस बोर्ड अच्छे से क्लीन कर दिया, इसको अच्छे से ड्राई कर दिया और ये हमारा डिस्प्ले आ गया। अब ये नाम लग का आप देख सकते हैं, ये लाइट जल रहा है जिससे पता चल रहा है ये हमारा बोर्ड ओके हो गया दोस्तों। इसमें समस्या थी डस्ट का, इसमें बहुत सारा डस्ट था इसके कोर सेक्शन में, उसको हमने अच्छे से क्लीन किया, ड्राई किया, उसके बाद हमने बोर्ड को ऑन किया, ये ऑन हो गया। अब इसको हम वापस से कस देते हैं। ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट कर अवश्य बताएं। मुझे उम्मीद है आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। आप बस हमारे इस चैनल पर बने रहिए, मैं आपके लिए इसी तरह से जानकारी भरा वीडियो लाता रहूँगा। अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।